नमस्ते बच्चों, कक्षा दस, विशेगनित और प्रिशनावजी अपने चल दिया चटी तिरभूज छैपन तीन के जो पांच दख के कोशन अब अपने हल कर चुके हैं छैसे आगी के कोशन देखते हैं, तो देखो शटा कोशन क्या दे रखा है अपने को दे रखा है कि आकरती में जदी A, B, E सरवांगसम है तिरभूज A, C, D के तो हमें क्या दरशाना है कि A, D, E समरूप है A, B, C के ये इसके समरूप है, बाद में हमें ये दरशाना है दो हमें सरवांगसम दे रखे हैं तो अपने को जो सरवांगसम दे रखे हैं उनको देखो अपने को क्या दे रखे हैं तिरबुज एक तो बात कर रखी है A, B, E की और दूसरा तिरबुज क्या है A, C, D दूनों सरवांगसम है A, B, E और A A, B, E और A, C, D A.B. बराबर हो जाएगा A.C. क्योंकि सर्वांगसम तरबुजों की संगत बुजाएं क्या होती है बराबर होती है यहां पर यह लाएं लिखोगे कि दिया है हमें सर्वांगसम तो सर्वांगसम तरबुजों की संगत बुजाएं क्या होती है बराबर होती है तो ये दोनों भी क्या होंगे बराबर हो जाएंगे ठीक है ये में दिया गया है अब देखो जो तर्बुज प्रूब करने हैं उनको लो तर्बुज A, B, E और दूसरा तर्बुज क्या ले लिया A, B, C है दोनों तर्बुज ले लिये अब देखो इन तिर्भुजों में स्मीकन एक वै दो से दो तिर्भुज A D E ये वाला हो गया A D बराबर A E है ठीक है मियान से और A B C में A B बराबर B C है तो इनका जो अनुपात होगा फिर A D अपॉन में A B का और A E अपॉन में A C का स्मीकन एक वै दो से दोनों का अनुपात बराबर होगा ठीक है अनुपात क्या होगा कि A D अपॉन A B A D अपॉन A B और A E अपॉन E C इनके संगत बुजाओं के अनुपात बराबर है ये तो अपनारे पास आ गया कौन A क्या होगा उबनिस्ट आ गया हमें क्या करना था प्रूब करना था और ये हमारे पास प्रूब हो गया इसके बाद देखो अपने कोशन नंबर क्या है साथमा देखो साथमा कोशन हमें क्या दे रखा है आकरती दे रखी है इसमें अपने को अलग-अलग जो बाग प्रूब करने है लेकर कि वो समरूप है या नहीं है तो सबसे पहले हमें क्या दर्शाना है वो वाला देख लो सबसे पहले जिसको दर्शाना है अपने उसी को बना लेती है अपने को जो दर्शाना है वो क्या है AEP और CDP मतलब इस एरिये को और इस एरिये को हमें बताना है कि ये क्या है समरूप है या नहीं है दोनों एरिये ले लिए अब ये दोनों एरिये लेने के बाद ये वाला कौन तो क्या हो जाएगा दो तिरे क्रेखाएं एक दूसरे को काट रही है तो कौन पी और ये वाला कौन पी तो क्या हो जाएगा शीशा भी मुख कौन हो जाएगा ये तो क्या हो जाएगा शीश है पर कौन हो जाएगा और ये वह वाला जो कौन है ये क्या है शीश लंब है ये देखो AD क्या है और CE पर एक दूसरे को P पर पतिशेद करती है शीश लंब है मतलब ये भी कौन कितने लिगरी का है 90 का और ये भी कितने का है 90 का दो कौन 90 के होग है तो देखो कैसे लिखेंगे तिर्भूच ले लिया A, E, P और दूसरा तिर्भूच है C, D, P इसमें A, P, E कौन और D, P, C कौन कौन A, P, E बराबर होगा कौन D, P, C के क्योंकि ये कौन सा कौन है ये शीशावेमुख कोन है ये कौन सा कौन है ये शीशा विमूख कौन है और जो कौन D और कौन E मतलब P, D, C और P, E, A कौन P, D, C इक्वल है कौन P, E, A दोनों कौन कितने डिगरी के है 90 डिगरी के दो कौन बराबर होते ही तीसरा कौन क्या होगा फिर अपने आप बराबर होगा तो बाई एंगल एंगल प्रोपर्टी से ही अपने कह सकते हैं कि जो A, E, B है वो सरवांगसम होगा समरूप होगा सोरी C, D, P के सारे इसी तरह दीखते जाना है अब देखो दूसरा क्या है दूसरा A, B, D, A, B, D ये वाला अत्रिबुश और C, B, E, C, B, E और A, B, D इसमें B कौन तो क्या आगया, उबेनिस्टी आगया, दियान से देखो कौन कौन सा बागया अपने जाम पे दुवारा बनाते हैं फिर आपको समझ में आ जाएगा ये वाली चीज क्या हो कि हमने दुवारा बना ली A, D, C, E, ये है E, 90 टिग्री, ये है D, A, B, C कौन सा है A, B, D, A, B, D, ये वाला हो गया और C, B, E, C, B, E, तो इसके साथ ये वाला वी आड़ो तो B तो क्या आगया, दोनों में आ रहे ना, दूसरा दियान से समझो मैं समझाए ही रही हूं, लिखना खुद नहीं है कि जो कौन B है, दोनों में आ गया, उब्यानिस्ट हो गया अब इसकी बात एक तो है C, B, E, C, B, E और A, D, D, और E कौन दोनों में 90 डिग्री बराबर हैं दो कौन बराबर होते ही by angle angle property से ये क्या होंगे, समरूप होंगे हो गया, दूसरा question, अब तीसरा देखो A, E, P, ये वाला है बुजा P, A, E, P, और A, D, B, A, E, P मतलब ये छोटा और ये वाला, ये एक तो पूरा, A, D, V, ये वाला पूरा और ये छोटा, इसमें देखो कौन A तो इसमें भी उब्यनिस्ट है, कौन A तो इसमें भी उब्यनिस्ट है E और D इसमें भी 90 है बस एक 90 है, एक ubanist है फिर वोई बात by angle-angle property से, ये भी क्या होगा समरूप होगा, अब देखो last P, D, C P, D, C और C P, D, C और B, E, C P, D, C और B, E, C, वोई बात C ubanist है P, D, C में भी है B, E, C में ये D और E कितना है 90 डिगरी है, दो इसमें बरापर हैं तो ये भी क्या होगा, समरूप होगा, ये भी क्या होगा, अपने पास समरूप होगा, ये हमें प्रूप करना था, इसके बाद देखो, आठमा कोशन क्या देर रखा है, आठमा कोशन कि समानतर चत्रबुच A, B, C, D की बढ़ाई गई बुजा, अब देखो यहां से द्यान से समानतर चत्रबुच है, ये अपने पास कोई भी समानतर चत्रबुच है A, B, C, D इसमें बढ़ाई गी बुजा A, D पर A, D पर E एक बिंदू है जो बढ़ाई गी बुजा है वो क्या है, A, D पर कोई बिंदू है E, और C, D को C, D को वो F पर प्रतिशेद करती है ठीक है, अब अपने को क्या प्रूप करना है कि A, B, E समरूप है C, F, B के C, F, B के मतलब ये वाला जो पोर्शन है वो इसके समरूप है या नहीं है ये हमें दर्शाना है तो देखो, ये क्या है समांतर चत्रबूप है समांतर चत्रबूप के समुख कोन क्या होती है बराबर होती है तो दोनों त्रबूप की बात करें अपने पास त्रबूप क्या है A, B, E हो गया और दूसरा त्रबूप हो गया C, F, B दोनों तरबुज होगे A, B, E और C, F, B तो इसमें A और C कौन तो क्या होंगे बराबर होंगे क्योंकि यहां पहलिक होगे कि समानतर चत्रबुज के समुख कौन क्या होते है बराबर होते है अब ये बराबर होगे अब देखो समांतर चत्रबुज की साम ये बुजाएं भी समांतर होती है ना समांतर चत्रबुज की ये बुजाएं क्या होती है समांतर होती है समांतर बुजाओं को एक त्रिक रेखा काटती है तो वो जो कौन बनती है फिर वो कौन से कौन होते है एक आंतर कौन होते है तो अब देखो जो A, E और B, C क्या है, A, E और B, C समानतर है, इनको एक त्रिक रिखा काट रही है, तो ये वाला कौन और ये वाला कौन क्या होगा, बराबर होगा, A, E, F, A, E, B भी कह सकते हो, तो A, E, B कौन होगा वो E, B, C कौन के क्या होगा बराबर होगा या C, B, F कौन के क्या होगा बराबर होगा एकांतर कौन से तो आप क्या लिखोगे कि जो कौन है A, E, B बराबर है कौन C, B, F के क्योंकि ये कौन से कौन है एकांतर कौन है ये कौन सा कौन है एकांतर कौन है तो by angle angle property से जो तिर्बुज है A, B, E वो क्या होगा समरूप होगा C, F, B के कौन सी property से by angle angle property से क्योंकि दो कौन बराबर होते ही तीसरा कौन फिर क्या हो जाता है अपने आप ही बराबर हो जाता है तो अपना ये जो आर्ट के जो कोशन है पूरे हुए नो से जो आगे के जो कोशन है वो अपने अगली वीडियो में करेंगे रन्यावाद